है गाइस और आज की वीडियो में होने वाला है थोड़ा सब कॉंट्रोवर्शल टॉपिक के उपर बातचीत लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार इस चैनल के उपर विजिट कर रहे हो तो अभी जाके चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करने मत भोलना त कुछ थोड़े से कॉंट्रोवर्शल थे कुछ डिजर्विंग थे तो जो वाले डिजर्विंग थे उसमें मैं बोल तो भी एंडर्सन बेस्ट गोलकीपर के अवर्ड मिला है वहाँ पर एंडर्सन को दबेस्ट गोलकीपर जो की डिजर्विंग था बंदे ने चैंपेंस ल winning coach उसके बाद जो फीमेल जो बेस्ट प्लेयर है वो मिला आइटाना बॉनमाठी को जो की बार्सलोना का प्लेयर है फीमेल प्लेयर उनको मिला है ये अवार्ड लेकिन असली controversy तब शुरू होती है जब FIFA the best men's player of the year का अवार्ड दिया जाता है और वो दिया जाता है लियोनल मेसी को जी हां सबसे पहले बता तूं जो वोटिंग होए था उसके अनुसार लियोनल मेसी अर्लिंग हालंड और किलियन इंबापे टॉप थी में थे किलियन इंबापे ने थर् चीज किया जिसका मतलब था कि जो captains है जिन्होंनों भी vote किया है इन players के लिए captains हो गए national team के captains, football national team captains, coaches वगेरा जो vote करते हैं, journalist होते हैं यह सब जो vote करते हैं तो जो जिस player को सबसे ज़्यादा captains वगेरा से vote मिलेगा ऐसा को जो उन्होंने rule बनाया था तो वो ही आगे जा के लिए यहाँ पर लियोनल मेसी बाजी माल लेते हैं और जीत लेते हैं यहाँ पर फीफा दा बेस्ट का award अब बहुत सारे लोग यह बोलेगी कि यह undeserving है देखो मुझे नहीं लगता है यह undeserving यह deserving का मामला है मुझे लगता है यहाँ पर कि जो award का जो time frame है जिस time से इस award को म मतलब इस award का जो duration है जिस time period के अंदर इस award को दिया जा रहा है वो है 19th December 2022 से लेके 2023 के end तक आप बोल सकते हो तो इस season में आप देखो लियोनल मेसी ने इंटर मायमी के साथ goals मारे हैं लीक कप जीता है बहुत बढ़िया लेकिन आप Erling Haaland को कैसे दरकिनार कर सकते हो I mean जिस बं जीता हां मानता हूं Champions League के semi final final में उतना चा performance नहीं था उसके बावजूद उसने बहुत बढ़िया खेला तो मुझे रखते था बैलंडर मेसी को मिल चुपा है लेकिन यहां पर FIFA था बस Haaland को मिलना चाहिए था अब बहुत सरो लोग बोलेंगे तू तो मेसी के against कैसे बोल रह तुरा गला खड़ाब हो गया मेरा sorry for that बट यहां पर बात यह है कि deserving undeserving के अगर बात आती है तो मैं बोलता हूं कि team awards या team trophies वगेरा तो मेसी को कोई फरक पढ़ता नहीं कि मेसी यह award जीते या ना जीते लेकिन एक promising player जो upcoming superstar है उसको अगर यह award मिलता तो ज्यादा बहतर रहता और अगर बात किया जाए मेसी को मिला है बहुत सरो लोग बोलेंगे प्यार बहुत अच्छा है यहां पर मेसी के PR का या फिर ad agency वगेरा इनका कोई लेना दरा नहीं है यहां पर purely on the basis of votes जहां पर journalist ने vote किया है team के football teams के captain ने coaches ने vote किया है यहां तक Luca Modric वगेरा इन लोगों ने भी मेसी को वोट किया है Mbappé ने भी मेसी को number one पर रखा है voting पर और अगर आप देखो कि मेसी ने किनको vote किया था इस award के लिए तो मेसी ने vote किया था number one पर Erling Haaland, number two पर Killian Mbappé, number three पर Julian Alvarez को तो इससे आपको पता चलता है कि मेसी कितना selflessly यहां पर vote के अपने against के rival के लिए उसके बावजुद अगर मेसी जीतता है यहां पर on the basis of more votes from the captains, club captains नहीं, national team के captains तो इसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते हैं, मैं कुछ कर सकते हो, आप कुछ कर सकते हो, और यह जो awards है इनको personally नहीं ले, बहुत सा ऐसे awards जो रोनाल्डो जीतता था, मेसी जीत रहा है, इसके बाद Mbappé जीतेगा, Haaland जीतेगा, तो इन awards को कभी भी दिल पे मतले ना, जो team wise performance ह होती है, जो trophies होती है, उनको हमेशा personal लेना चाहिए, क्योंकि वो एक hard ford होती है, यहाँ पे क्या होता है, कौन सा journalist कहां से, कोई भी captain अपने पसंदीता प्लेयर को vote दे सकता है, ताकि वो player trophy जीत सके, या फिर award, जो भी कहलो वो जीत सके, तो यहाँ पे on the basis of favoritism भी होता है, मानलो, Van Dijk को, Messi को vote करना था, उसने, Messi को पहले vote कर दिया होगा, तो Messi को जाधा point मिल गया है, Modric को नहीं करना था, उसने second place पे Messi को रखा, जहां तक मुझे याद है, तो Messi को थोड़ा कम vote मिला, लेकिन ऐसा ही चलता है, यहाँ पे, यह जो voting system है, बहुत ही अजीब हो गरीब है और इसके लिए एक दूसरे के साथ लड़ने की कोई फायदा नहीं है, तो भई, Messi को मिल गया यहाँ पे एक और, FIFA the best का award, और I think यह आखरी होगा, क्योंकि अल्यटी आठ बैलंडोर जीत चुका है, FIFA the best भी यह 2023 में जीत चुका है, मैसी, अब आने वाले future में, most probably, Harlan बैलिंगम वगरा यह होंगे आपके, FIFA the best बैलंडोर के लिस्ट में, तो मतलब यही तक छोटा से reaction, इस पूरे FIFA the best के controversy के उपर, और भाई, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को लाइक करने मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, ऐसी और वी सुल्ड़ के लिए सुल्ट